42 is here. अभिवादन स्वीकार कीजिए डॉक्टर सतीश पांडे का। प्यार, धोखा, झूठ, सच्चाई, बेईमानी और ईमानदारी, यह सब चीज इंसानों में ही पाई जाती है। और जब भगवान के बनाए इंसान में इतनी कमियाँ हो सकती हैं तो जरा सोचिए, इंसान के बनाए स्किन केयर प्रोडक्ट्स में कोई कमी ना हो, क्या ऐसा संभव है? कमियाँ हैं, लेकिन बताने वालों के मुँह कंपनियों ने सिल रखे हैं। ऐसे में होता है आम ग्राहकों को नुकसान, जो अपने ही पैसे से ले आते हैं स्वयं को बीमार करने वाले प्रोडक्ट्स इस उम्मीद में कि उनको इससे फ़ायदा होगा। आप जिन फायदों के लिए स्किन केयर प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे हैं, उनमें मिले हानिकारक केमिकल उसका उल्टा काम कर रहे हैं और इनके साइड इफेक्ट्स इतनी देर में पता चलेंगे कि आपके पास सर पीटने के अलावा कोई दूसरा रास्ता बचेगा ही नहीं, क्योंकि आप कभी भी यह साबित ही नहीं कर पाएँगे कि आपको जो मेडिकल इशू हुआ है उसके लिए कौन सा प्रोडक्ट या कंपनी जिम्मेदार है। और अगर कहीं से आप कर भी पाए तो भारत में ऐसे कानून नहीं है कि आप कंपनियों से हर्जाना ले सकें। ऐसे में सबसे सुरक्षित तरीका है कि ऐसे प्रोडक्ट्स खरीदें जिनमें कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट ना हो और इसी टॉक्सिसिटी का हल्ला मचाकर दो कंपनियाँ ममा अर्थ और वाव स्किन साइंस ने खूब नाम और माल कमाया है। इन्हीं दो कंपनियों के five best selling products compare करके मैं आपको बताऊँगा ममा अर्थ और वाव स्किन साइंस में से किसके प्रोडक्ट्स हैं कितने नेचुरल या टॉक्सिक। कंपनियाँ अच्छी तरह से जानती हैं कि आम जनता उनका कुछ बिगाड़ नहीं सकती, इसीलिए इनकी सच्चाई जानने का सबसे अच्छा तरीका है कि इनके प्रोडक्ट्स की इंग्रेडिएंट लिस्ट को ध्यान से पढ़ना और समझने की कोशिश करना। ऐसा करते करते वह दिन दूर नहीं जब आपको अच्छे प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए किसी की भी ज़रूरत नहीं होगी। अगर आप भी अपने पैसे से अपने घर बीमारियाँ लाना नहीं चाहते तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करना चाहिए। तो आइए अब बात करते हैं ममा अर्थ और वाव स्किन साइंस के इस कंपैरेटिव वीडियो में, जिसमें मैंने दोनों कंपनियों के फाइव बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स की इंग्रेडिएंट लिस्ट को एनालाइज करके आपको यह बताने की कोशिश की है कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है कितना नेचुरल या टॉक्सिक, और ये इंग्रेडिएंट्स मैंने कंपनी की वेबसाइट से ही लिए हैं। तो सबसे पहला प्रोडक्ट है ममा अर्थ का उपटन फेस वॉश और वाव स्किन साइंस का बेस्ट सेलिंग फेस वॉश है vitamin C foaming face wash. इन दोनों की इंग्रेडिएंट लिस्ट देखने से आपको पता चलेगा कि ममा अर्थ ने जहाँ चार टॉक्सिक इंग्रेडिएंट, वहीं वाव स्किन साइंस ने दो टॉक्सिक इंग्रेडिएंट मिलाए हैं और इन दोनों में कॉमन है फिनॉक्सी एथेनॉल। अमेरिका और यूरोप में फिनॉक्सी एथेनॉल एक परसेंट की कंसंट्रेशन में इंसानों के ऊपर इस्तेमाल करने की इजाजत है। हिंदुस्तान तो खाला जी का घर है, इसलिए कंपनियाँ लगभग हर प्रोडक्ट्स में ही फिनॉक्सी एथेनॉल सेफ्टी के नाम पर मिला रही हैं। फिनॉक्सी एथेनॉल को इकोसर्ट भी नेचुरल प्रिजर्वेटिव नहीं मानता और इसके हानिकारक दुष्प्रभावों के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आपको मेरा पिछला वीडियो देखना चाहिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ममा अर्थ और वाव इन दोनों में से किसी का भी फेस वॉश आपको नहीं खरीदना चाहिए। तो पहले प्रोडक्ट की एनालिसिस के बाद दोनों कंपनियों को मिलते हैं शून्य नंबर। अब बात करते हैं दूसरे प्रोडक्ट के बारे में, जो है ममा अर्थ का अनियन शैम्पू और वाव स्किन साइंसेस का अनियन शैम्पू। ममा अर्थ और वाव दोनों के ही प्रोडक्ट में मिला है आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस, जो 16 से 23 अलग अलग केमिकल्स का मिश्रण है। और कौन कौन से केमिकल इन परफ्यूम्स को बनाने के लिए इस्तेमाल किए गए हैं, इसका कोई विवरण दुनिया में कोई भी कंपनी नहीं देती। लेकिन आर्टिफिशियल परफ्यूम दर्जनों बीमारियों जैसे डायबिटीज़, थायराइड, पीसीओएस, कैंसर के साथ एलर्जी करने के लिए जाने जाते हैं। इसीलिए आपको इन दोनों प्रोडक्ट्स को अवॉइड करना चाहिए और इन्हीं टॉक्सिक इंग्रेडिएंट की वजह से मैंने इन दोनों कंपनियों को फिर से दिया है शून्य नंबर। अब आइए बात करते हैं तीसरे प्रोडक्ट की, जो है ममा अर्थ का अनियन हेयर ऑयल और वाव स्किन साइंसेज का अनियन हेयर ऑयल। ममा अर्थ ने आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस अपने हेयर ऑयल में मिलाया है, इसीलिए इस कंपनी को मिलता है शून्य नंबर। वहीं वाव स्किन साइंस के अनियन हेयर ऑयल में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है। इसमें मिले कोल्ड प्रेस्ड ऑयल से आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला, इसीलिए आप इस प्रोडक्ट को लंबे समय तक बेफिक्र होकर इस्तेमाल कर सकते हैं और इस अच्छे प्रोडक्ट के लिए वाव स्किन साइंस को मिलता है एक नंबर। और आपको मेरा यह पहला कंपैरिजन वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप भविष्य में किन कंपनियों या प्रोडक्ट्स का कंपैरिजन वीडियो देखना चाहेंगे। और इस वीडियो में मैंने जिन प्रोडक्ट्स के बारे में चर्चा की है, उनके सुरक्षित सब्स्टिट्यूट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो सेफ़ प्रोडक्ट खरीदने के लिए उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए बात करते हैं नंबर फोर के प्रोडक्ट की, जो है ममा अर्थ का vitamin C daily glow face cream और वाव स्किन साइंसेज की विटामिन सी फेस क्रीम। अगर आप ममा अर्थ के विटामिन सी फेस क्रीम की इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ें तो आपको छह से ज़्यादा नुकसानदायक केमिकल्स इसको बनाने में इस्तेमाल किए गए हैं, यह इंग्रेडिएंट लिस्ट में साफ साफ लिखा मिलता है। वहीं वाव की इंग्रेडिएंट लिस्ट में आपको सिर्फ़ एक ऐसा इंग्रेडिएंट मिलता है जिसे अवॉइड करना चाहिए और इन इंग्रेडिएंट्स के आधार पर मैंने इन दोनों ब्रांड्स को दिया है शून्य नंबर। अब आइए बात करते हैं नंबर फाइव की, जो है Mamaearth ten percent vitamin C essence serum और Wow skin sciences vitamin C serum. इन दोनों ब्रांड्स के सीरम में मिले हैं फिनॉक्सी एथेनॉल नामक केमिकल्स। एक अध्ययन में यह पाया गया है जिसमें दो लोग शामिल थे कि जब इन सभी लोगों ने एक परसेंट कंसंट्रेशन फिनॉक्सी एथेनॉल अपनी स्किन पर लगाया तो इनमें से 25 परसेंट यानी 60 लोगों की त्वचा में जलन या खुजली महसूस हुई। त्वचा में जलन का यह स्तर मिर्च के बराबर था। वहीं जब फिनॉक्सी एथेनॉल को एथिल हेक्सेल ग्लिसरीन जैसे अन्य प्रिजर्वेटिव के कॉम्बिनेशन में उपयोग किया जाता है तो इसकी इरिटेशन पोटेंशियल और बढ़ जाती है और यह कॉम्बिनेशन ममा अर्थ और वाव दोनों ही अपने प्रोडक्ट्स में खूब करते हैं। यह आपको इंग्रेडिएंट लिस्ट में पढ़ने को आसानी से मिल जाएगा।
फेस सीरम के मामले में ममा अर्थ और वाव दोनों ने ही दो दो टॉक्सिक इंग्रेडिएंट मिलाकर बराबरी करते हुए शून्य नंबर कमाया है, यानी आपको इन प्रोडक्ट से दूर रहना चाहिए। अब आइए बात करते हैं रिजल्ट्स की। अगर आप ममा अर्थ के इन पांचों प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं तो प्रतिदिन आप अपने शरीर में लगभग पंद्रह अलग अलग प्रकार के टॉक्सिक केमिकल्स डाल रहे होते हैं। वहीं वाव स्किन साइंस के पांच प्रोडक्ट्स के द्वारा आपके शरीर में प्रतिदिन सात अलग अलग टॉक्सिक केमिकल पहुंच रहे हैं। टॉक्सिसिटी के लिहाज से ये दोनों कंपनियां नागनाथ और सांपनाथ हैं। अब पसंद आपकी है कि आपको किसका जहर ज्यादा पसंद है।